नमस्कार आप देख रहे हैं हरियाना न्यूज एक्स्प्रेस मैं हूँ आपके साथ का अजल आये रुपकर देश्वक्त के बड़ी खबर की ओर जिला कत्वा मुख्याले के कोट मार्ग पर शाम के समय अवैद रूप से लगने वाली रेडियों फड़ियों को लेकर आने जाने वालों को परिशानियों का सामना करना पड़ रहा है इसके चलते लोगों में भारी रोश है मार्ग से सर्टी जिला कोट में आवाजाही के लिए भी वहां के स्टाफ सदक से है और वकीलों को परिशानिया आ रही है बार एसोशियेशन के अध्यक्ष एड़ोकेट अजात शत्रु शर्मा ने कहा कि शाम के समय यहां रेडियां लगा दी जाती है इनसे हर रोज यहां जाम के सित्यूत बन हो जाती है उन्होंने कहा कि अगर प्रिशासन ने अलग जगा अलोट कर दी है तो फिर यहां से रेडियों और फड़ियों को हटाया जाना चाहिए ताकि आवाजाही करने में परिशानी से निजात मिल सके अड़ोकेट हेमाशु शर्मा ने भी प्रिशासन से इस दिशा में गदम उठाने के अपील की है दोसरी तरफ शहर के सबसे व्यस्त मुखर्जी चौक में पार्किंग की समस्या जी का जंजाल बनी हुई है यहां मुख्य बाजार में आने वाले लोगों को अपना वाहन पार्क करने के लिए उठे स्थान पर जगा नहीं मिलती है जिसके कारण लोग भी सड़क पर अपने वाहन खड़े करके चले जाते हैं कठुआ से हमारे समवागदा था विकास पंडित की रिपोर्ट दीवार के साथ यहां खोके बनाई होते थे और नीचे एक जो था ड्रें था बहुत बड़ा ड्रेंड था तो उपर को के बने होते थे वो नहीं ने को के वहां से हटा लिए अब जब उन्होंने हटाए उसके बाद लोगों ने पुटेशा है के रेडी फड़ी तो यह धीव लोग है चो लगानी चाहिए लेकिन बात यह यह पहले यहां पर डी सी थे उन्होंने यहां से एक अभियान चलाया था और यह रेडी फड़ी हो यह शेयर के बाहर लगनी एक तो वह रोड बड़ी कंजस्टिड रोड है चोटी रोड है वहां आम आला जाना लोगों का ज्यादा है कारें भी चलती है स्कूटर बोर्स चलते हैं उसके पवजा से वह जो इलाका है इतना कंजस्टिड हो जाता है शाम को कि एक दूसरे से इंसान की आपस में टकर हो आपस में लोग एक दूसरे को रगड़ के निकलते हैं औरते हैं वहां सब्सक्राइब आती है रहा नाम हिमाथी सर्मा है मैं एड़ोगेट हूं बिस्टिक और कट्वा में जैसा कि आप देखें कि कट्वा कोड के बाहर जो रेडिय लगती है और यह पूरी रोड का पूरी अपनी रोड के साथ ही पारकरते हैं हमारे पेस्बूक पेज को लाइक फॉलो और शेयर करे साथ ही यूट्यूब चैनल को लाइक करे सब्सक्राइब करे और ताजा ख़बरों के लिए बैल आइक उन को दबाना नब भूले